ज़रूरत है। अभिभावक ने कहा कि ठीक है, हम अपने बच्चे को आपके स्कूल में नहीं भेजेंगे, जब भेजेंगे उसके बाद जो आपका रिम्यूनरेशन होगा वो हम पे करेंगे। तो निश्चित रूप से सरकार को संवेदनशीलता दिखानी होगी उन स्कूलों के प्रति और ख़ास करके वैसे कोचिंग संस्थान के प्रति। अभी एक पैनलिस्ट ने बड़ी अच्छी बात कही कि अगर आपने राइट टू एजुकेशन के तहत स्कूलों को टास्क दिया कि 25 परसेंट गरीब बच्चे को आपको पढ़ाना है, कम से कम उसकी राशि तो स्कूल को मुहैया करा दीजिए ताकि इस क्राइसिस के पीरियड में उससे भी उनका कुछ काम चले। एक दूसरी महत्वपूर्ण बात मैं बता रहा हूं, सरकार गाइडलाइन क्यों नहीं जारी करती है? अभी महाराष्ट्र में स्कूल खुला, गाइडलाइन है कि बच्चे टिफिन शेयर नहीं करेंगे, असेंबली नहीं होगी, कॉमन रूम में बच्चे नहीं जाएंगे, कॉमन जहां पर बच्चे जो ड्रिंकिंग वाटर के लिए अपने घर से वाटर बोतल लेके आएंगे, किसी भी तरह का चीज अपना शेयर नहीं करेंगे, एक दूसरे को एक्सचेंज नहीं करेंगे। आप गाइडलाइन क्यों नहीं जारी करते? और दूसरी चीज, वो अल्फा आया, बीटा आया, डेल्टा आया, ओमिक्रॉन आया, कल कोई और वेरिएंट आएगा, और जो वेरिएंट आएगा वो मे बी कि वो इतने म्यूटेशन के साथ आए कि वो काफी जानलेवा हो। तो मैं तो फिर कह रहा हूं कि आपको इसके साथ जीना होगा, आप इससे डिनाई नहीं कर सकते हैं इस नाम पर कि चूंकि ओमिक्रॉन है। अब एक हर्ड इम्यूनिटी की बात होती थी, हर्ड इम्यूनिटी में पहले का जो डेटा था वो था कि 60 से 70 परसेंट लोग, चाहे वो नेचुरली इम्यूनाइज्ड हो जाए चाहे वैक्सीनेटेड हो जाए, वो हर्ड इम्यूनिटी में आ जाती थी सोसाइटी। अब इसका रेशियो बढ़ के 80 से 90 परसेंट हो गया। तो भाई हर्ड इम्यूनिटी आते रहेगी, लेकिन अगर वो बच्चे अगर एक डिस्टेंस मेंटेन करके स्कूल में जाते, वो पढ़ते, आप वहाँ असेंबली को बंद रखिए, टिफिन एक्सचेंज नहीं करेंगे, वाटर बोतल का यूज नहीं करेंगे, कॉलेजेज के लिए भी मैं बोल रहा हूँ। और एक बड़ा सटीक सवाल अभी आपने विजय जी से भी पूछा और हुलास जी से भी पूछा कि अगर उन बच्चों को जिनको वैक्सीनेट आपने करा दिया, जिनको सुरक्षा कवच दे दिया, वो वैक्सीनेशन आपने कराया कहाँ? वो तो कराया आपने स्कूल में और कॉलेज में। ठीक है, कुछ बच्चे आपके नहीं लिए, कल जब आप स्कूल खोलेंगे, कॉलेज खोलेंगे तो फिर बच्चे आएंगे, जिनको नहीं वैक्सीनेशन लगा है उनको लगवा देंगे। वो तो सबसे आपके लिए अच्छा प्लेस होगा कि उसी प्रीमिसेज में उन बच्चों को कि भाई तुमने ये नहीं लिया था, तुम अभी वैक्सीनेट ये हम कर देते हैं, तुम करवा लो। तो देखिए होता क्या है कि बंद कोई सब्सटीट्यूट नहीं है। इस राज्य के पास रोजगार के क्या साधन है, आप इस पर कई बार डिबेट कर चुके हैं, कितनी इंडस्ट्री है सबको पता है। मिला जुला करके एक पढ़ा लिखा हुआ नौजवान, शायद उसमें पार्टियों से ऊपर उठ करके बिहार की मानसिकता से जब सब लोग सोचेंगे तो एक पढ़ा हुआ लड़का जिसको नौकरी नहीं मिलती है वो दस बच्चे को पढ़ा करके भी अपने परिवार का जीवन यापन करता है। कोई स्कूल में काम कर रहा है, अब सोचिए तो कि आप जिस संस्थान में काम कर रहे हैं उस संस्थान को अगर फी नहीं मिल रहा है, क्या वो संस्थान अपने शिक्षकों को पे करेगा? और सरकार कह रही है कि नहीं ये तो अभी इसका पीरियड है, पेंडेमिक है, हम तो इसको बंद करेंगे। आप बंद कीजिए, लेकिन उसका आर्थिक सब्सटीट्यूट भी, और जो महत्वपूर्ण बात की सारी चीज़ों के अधिकारियों के भरोसे, ठीक है, शिक्षा स्टेट के जिम्मे है, आप तय कर लेंगे, तय कर लीजिए कि चार महीना हम बंद रखेंगे, बंद कर दीजिए। लेकिन अगर संवेदना के पॉइंट ऑफ से देखिएगा तो बच्चे पिछड़ रहे हैं। और प्रिंसिपल साहब भी हमसे एग्री होंगे कि अगर बच्चे को तीन दिन तक अगर क्लास नहीं लिया जाए और चौथा दिन अगर क्लास लिया जाए तो उसका आईक्यू लेवल घट जाता है। और आप तो साहब 19 में, 20 में, 21 में जिस तरह से आपने किया बच्चों को, एक तरह से बच्चे की रेगुलरिटी डिस्टर्ब हो रही है और निश्चित रूप से कम समझ वाली पीढ़ी की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं।
एक आखिरी प्रतिक्रिया आपसे जानेंगे अविनाश, इस पूरी स्थिति को देखा जाए तो क्या हमें उम्मीद करनी चाहिए जो पांच तारीख के बाद क्या बिहार सरकार को सद्बुद्धि आएगी, बच्चों को देखते हुए, अभिभावक को देखते हुए, शिक्षक को देखते हुए और भावी पीढ़ी को देखते हुए सरकार शिक्षण संस्थान को खोले?